नमस्कार, आदाब, मैं हूँ अदिति। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए एक नज़र डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। सुप्रीम कोर्ट की विशेष कमेटी करेगी पेगासस कांड की जांच। वरावरा राव को 18 नवंबर तक सरेंडर करने की जरूरत नहीं। किसान आंदोलन के 11 महीने पूरे हुए। पंजाब में अपनी नई पार्टी बनाएंगे captain Amarinder Singh. Corona update, एक दिन में तेरह हजार से ज्यादा नए मामले। पेगासस जासूसी मामले की जांच करवाने की याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया है। अदालत ने एक अहम फैसला सुनाते हुए जांच के लिए एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया है, जो सुप्रीम कोर्ट के retired justice R V Ravindran की अध्यक्षता में काम करेगी। इस कमेटी से कहा गया है कि पेगासस से जुड़े आरोपों की तेजी से जांच कर रिपोर्ट सौंपे। आठ हफ्ते बाद फिर इस मामले में सुनवाई की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने उस अर्जी को खारिज कर दिया है जिसमें सरकार ने अपना एक्सपर्ट पैनल बनाने की मांग की थी। कोर्ट ने कहा है कि सरकार द्वारा राष्ट्रीय सुरक्षा की सिर्फ बात करने से अदालत मूक दर्शक बनी नहीं रह सकती। राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा उठाने पर सरकार को हर बार छूट नहीं दी जाएगी। अदालत ने यह कमेंट इसलिए किया क्योंकि केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देकर एफिडेविट में ज़्यादा डिटेल देने से इनकार कर दिया था। कोर्ट ने केंद्र की बीजेपी सरकार को इस मामले में कई फटकार लगाई है। आज भी कोर्ट ने कहा कि अगर सरकार अपनी तरफ से स्थिति साफ कर देती तो कोर्ट का बोझ हल्का हो जाता। आपको बता दें कि एक अंतर्राष्ट्रीय खोजी पत्रकारों के संगठन ने खुलासा किया था कि इजरायली कंपनी एनएसओ के सॉफ्टवेयर पेगासस के जरिए दुनिया भर सहित भारत के भी 300 से ज़्यादा लोगों के फ़ोन टैप कर उनकी जासूसी की गई थी, जिसमें भारत सरकार का हाथ था। बॉम्बे हाई कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि एल्गार परिषद माओवादी संबंध मामले में आरोपी कवि वरावरा राव को 18 नवंबर तक तलोजा जेल के अधिकारियों के समक्ष आत्मसमर्पण करने की जरूरत नहीं है। अदालत ने इस संबंध में राव की याचिका पर सुनवाई 18 नवंबर तक के लिए स्थगित कर दी। अदालत ने बयासी वर्षीय राव को इस साल 22 फरवरी को चिकित्सा आधार पर छह महीने के लिए अंतरिम जमानत दी थी। उन्हें 5 सितंबर को समर्पण कर न्यायिक हिरासत में लौटना था। इससे पहले सितंबर महीने में भी बॉम्बे हाईकोर्ट ने राव की अंतरिम जमानत की याचिका पर सुनवाई स्थगित करी और कहा कि राव को 25 सितंबर तक तलोजा जेल अधिकारियों के समक्ष आत्मसमर्पण की जरूरत नहीं है। इसके बाद इस महीने के मध्य में इस अवधि को 28 अक्टूबर तक के लिए बढ़ा दिया गया था। इस मामले में वरावरा राव के अलावा 15 अन्य कार्यकर्ताओं, विद्वानों और वकीलों को गिरफ्तार किया गया है। राव की तरह ही मामले में गिरफ्तार किए गए कई अन्य आरोपी भी खराब स्वास्थ्य से जूझ रहे हैं, जबकि एक फादर स्टैन स्वामी की मृत्यु हो चुकी है। अब बात किसान आंदोलन की। 26 नवंबर 2020 से दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे ऐतिहासिक किसान आंदोलन ने तमाम मुश्किलों से गुजरते हुए 11 महीने पूरे कर दिए हैं।
इस मौके पर इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहे संयुक्त किसान मोर्चा यानी एसकेएम ने अपने बयान में कहा कि दुनिया के इस तरह के सबसे बड़े विरोध प्रदर्शन में किसान मांग कर रहे हैं कि उनकी आजीविका को अनियमित बाजारों की कॉरपोरेट लूट से बचाया जाए। किसान अलोकतांत्रिक और असंवैधानिक रूप से उन पर थोपे गए तीन किसान विरोधी कानूनों को निरस्त करने और सभी किसानों के लिए एमएसपी की कानूनी गारंटी देने वाले कानून की मांग कर रहे हैं। लेकिन मोदी सरकार ने न केवल किसानों की जीवन और मृत्यु और उनकी आने वाली पीढ़ियों से संबंधित जायज मांगों को ठुकरा दिया, बल्कि विरोध कर रहे किसानों पर हमला कर उनकी अनदेखी भी की। एसकेएम का कहना है कि हर अलोकतांत्रिक और हताश हमले के साथ आंदोलन न केवल मजबूत होता गया है, बल्कि और व्यापक होता जा रहा है। एसकेएम ने एक बार फिर जोर देकर कहा कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं हो जाती, तब तक किसान घर वापस नहीं लौटेंगे। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बुधवार को मीडिया से कहा कि वह अपनी नई पार्टी बनाएँगे। पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह को लेकर चुनाव आयोग से चर्चा चल रही है। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग से चर्चा के बाद ही पार्टी का नाम जारी किया जाएगा। अमरिंदर सिंह पिछले दो कार्यकाल में कांग्रेस की तरफ से पंजाब के मुख्यमंत्री रहे थे, जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया। अब कैप्टन कांग्रेस से भी अलग हो गए हैं। उन्होंने बताया कि वह गुरुवार यानी 28 अक्टूबर को दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करेंगे। उसके साथ 20 से 25 नेता और रहेंगे और केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में पास किए गए तीनों कृषि कानूनों को लेकर चर्चा करेंगे। इस दौरान अमरिंदर सिंह ने पंजाब में अपने कार्यकाल में हुए कामों की बात की, उसका पूरा ब्यौरा दिया। साथ ही उन्होंने पंजाब में खालिस्तानियों के स्लीपर सेल, पाकिस्तान से पंजाब में ड्रग और असला बारूद की सप्लाई की भी आरोप लगाए। और अब अंत में बात करेंगे कोरोना की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 27 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 13,000 से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन पाँच मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 14,000 मरीजों को ठीक भी किया गया है और एक्टिव मामलों में 1100 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चालीस लाख से ज्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक लगभग चार लाख पचपन हजार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ पैंतीस लाख से ज्यादा मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक लाख साठ हजार रह गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 103 करोड़ से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है, जिसमें से करीब छप्पन लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।